नमस्कार मित्रो मैं राजीव कुमार अपनी बगिया में आप सभी का तहर दिल से स्वागत करता हूँ आप देख रहे हैं राजीव किचन गाड़िंग यूटूब चैनल अगर मेरे चैनल पर पहली बारा हैं तो चैनल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब तो मुझे कर ही लें गंटी वाला बटन जरूर दबाए जिससे मैं जब भी कभी आप लोगों के लिए नए नए वीडियो लेकर आप लोगों के बीच में उपस्तित होता रहूँ तो उसका नोटिफिकेसन आपके मॉबाइल में सबसे पहले पहुँझे बहुत ज्यादा今年 पूस्टाज हो रही थी कि भाईया यह जो आपने अपने बगीचे में बोतिले टांग रखी है सीसियां टांग रखी है जगे जगे पे सीसियां टांग रखी है ये क्या है और इसको कैसे बनाते हैं इसका काम कैसे होता है ये कहां से मिलेगा तो मैं इस वीडियो में कोशिस करूँगा कि आप लोगों की पूरी पूरी जानकारी कवर करूँगा जिसमें आप लोग भी बगैर दवा के बगैर प्रेस्टिशाइड अपने पौदों में शलक उसको खाते हैं तो उसके अंदर किले निकलाते हैं उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा बैगन के पौदों में आपने अक्सर देखा होगा इतना भायंकर की इतना सक का प्रियोग होता है और इसके बाद उसमें तब भी किले निकलाते हैं उससे भी छुटकारा मिलेगा बग अगरा बतिया लग रही है इतना छोटा सा जैसे लोकी की बेल है लोकी की बेल ने एक फल दिया उसमें मेल और फीमेल फूल होते हैं जैसे ही फीमेल फूल थोड़ा सा बड़ा हुआ और उसका पॉलिनेशन हुआ चाहे आपने हैं पॉलिनेशन किया हो चाहे मदबख्यों ने किया हूँ इसके बाद में थोड़े दिन बाद आप देखते हैं कि वो बतिया सूख कर लटक गई, काली हो गई, क्यों हो जाती है? क्योंकि फल मक्खी ने उस पे अटैक कर दिया, उसमें अपना डंक मार दिया, उससे कैसे छुटकारा मिलेगा, बगएर केमिकल के, तरोई की सूख जाती है, अक्सतर मेरे पास वाटसप पर सवाल आता रहता है कि हमारी बेले तो बहुत फल दे रही है, पर उनमें से फल सूख जा रहा है, यह भी कारण होता है फल सूखने का, तो आज मैं आपको उसी से छुटकारा दिलाने के लिए, वही चीज बना कर घर पे दिख देखिए, सबसे पहले तो आपको क्या करना है, इस तरह से कोई भी खाली बोतल, किसी भी पैपसी की, पानी की बोतल, कोई भी बोतल आपको इस तरह से खाली ले लेनी है, और इसमें खाली लेने के बाद जो इसका ये टैक है, जो इसका टेट मार्क है, इसको ऐसे करके हटा मैं देखे, बहुत आसानी से आपको समझाऊंगा और हो सकता है, अगर आगर इसको आप आप director रहा हम सकर है, तो यह दो फल आप नहीं खराब होगा, एक भी बैगन में किला नहीं लगेगा, एक भी अमरूत के पुदे में फल में कीला नहीं लगेगा इसके बाद इसको उटाने के बाद ये धक्कन है इसका मैं अभी सारी क्रिया आपको बताऊंगा वीडियो अगर आप पूरा देखेंगे आप वीच वीच में अगर बढ़ा बढ़ा कर वीडियो देखेंगे तो जानकारी अधूरी रहेगी फिर आपका काम नहीं बनेगा आप अपने बगीचे में इस तरह से बोतल बनाकर लगाएंगे फल मक्खी नहीं जाएगी फिर आप कहेंगे राजी जी आपका जुगाल बेकार था बीडियो अगर पूरा देखेंगे तो आपको समझ में आएगा इस तरह से मैंने दखकन निकाल लिया बोतल को फिर रखा साइड में इस तरह से मैंने लिया यहां पर एक सोल्डिंग आयरन यह सोल्डिंग आयरन लिया आप इसकी जगे गैस के उपर छोटा पेचकस का भी प्रियोग कर सकते हैं इस धकन में एक छोटा सा होल बनाऊंगा 20 सेंटर में इस तरह से देखे 20 सेंटर में एक छोटा सा होल बनाऊंगा यह मैंने धकन में एक छोटा सा होल बना लिया और इस होल में मैं चेक कर लूँँगा एक मैंने लिया है ये 8 नंबर का नट वोल्ट ये 8 नंबर का नट वोल्ट लिया है और इसको मैं चेक करूँगा कि इस होल के अंदर चला जाएगा कि नहीं इस होल के अंदर अभी थोड़ा सा टाइट है तो होल को और थोड़ा सा बढ़ा लेंगे हूँ के होगई फोड़ा सा होल को मैं ने और बढ़ा लिया इसमें बोल्ट के अंदर चला जए कि लिए इसके अंदर बोल्ट बड़े आसानी से इसके अंदर चला गया आब हमें क्या करना है इस तरह से एक तार लेना है, आप इसमें कापर वायर ले सकते हैं, मैंने यहां आइरन वायर ली हुई है, इस आइरन वायर को मैं थोड़ा सा टुकड़ा से निकाल लेता हूँ, पूरा वीडियो देखीगा, बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा, इस तरह से इसका लगभग एक टुकड़ा मैं निकालूँगा, चार इंच का, देखेए, इस क्लास से ऐसे मैं चार इंच का इससे एक टुकड़ा निकाल लेता हूँ, यह चार इंच का एक टुकड़ा निकाला और एक चार इंच का तुकड़ा और निकालूँगा, मैं दो यह मैंने दो तुकले यहां से निकाल लिए चार-चार इंच के अब इसके बाद में एक तुकले में ऐसे एक छोटा सा आपको होल बना देना जिसमें आठ नमबर बोल्ट हमारा फसेगा इस तरह सा देखे अभी मैं बना के आप देखे इस तरह से आपको छोटा सा इसमें होल बना देना है गोला सा बना देना और इसी में आपको यह नट वोल्ट खोल लेना इस नट वोल्ट के जगए आप आपके पास अगर इससे छोटा हो तब भी चल जाएगा मेरे पास इससे छोटा नहीं था और देखिए इसके बाद में जैसे मैंने गुंडी इसमें बना लेनी है एक छोटी सी गुंडी इसमें भी बना लेनी है एक छोटी सी गुंडी इसमें भी बना लेनी है यह देखे दोनों वायरों में इस तरह से छोटी सी गुंडी बना कर एक वायर में ऐसे बोल्ट को डाल कर और इस धक्कन के अंदर ऐसे डाल देना है यह देखिए इस धक्कन के अंदर डाल दिया अब नीचे से एक वायर और जाएगा इसमें एक वायर यह नीचे चला गया अब इसके बाद यह नीचे से नट को लगा कर टाइट कर देना है देख इतना टाइट कर देना है कि उपर से इसके अंदर पानी ना जाए इस तरह का छेद बनाना है ध्यान रखिए आप कि उपर से पानी को नहीं जाना चाहिए अब इसको प्लास की मदद से पकड़ लेता हूँ इसको अच्छी तरह से टाइट कर देना है क्योंकि अगर टाइट हो जाएगा तो इसमें उपर से पानी नहीं जाएगा बारिस जब होएगी तो बारिस का पानी इसके अंदर नहीं जाएगा कि देखिए खूप अच्छी तरह से मैंने इस धक्कन को ट्राइट कर दिया टाइट करने के बाद इसको ऐसे खड़ा कर लेना है और देखिए यहां पर धक्कन में इस तरह से मैंने बना लिया जुगाड़ अब अब इसके बाद में थोड़ा सा लेना है काटन ये काटन आपको मिलेगा ये इस तरह से रूई या काटन बोलते हैं ये आपको मेडिकल स्टोर में बड़े आसानी से 4-5 रुपाय का मिल जाएगा और ये बहुत समय लंबे समय तक काम आएगा और इसको केवल इतना सा टुकड रखने के बाद ये जो ढखकन का नीचे वाला इससा है, ये वाला इसको काटन को ऐसे इसमें फसा द y Avast मैंने इस तरह से इस और काटन को ऐसे दबा दिया अब इसके बाद भे फिर एक और होल करने हैं दोटो वो मैं दिखाता हूँ इस बोतल को लिए इस बोतल में 20 सेंटर पर यहां पर आपको एक होल करना है देखें कितना बड़ा होल कर रहा हूँ मैं आपको दिखाता हूँ यह देखिए इस तरह से देखिए मैं इस तरह से एक होल करूँगा जिस से इसके अंदर फल मक्खी इसकी महक पाएगी और इसके अंदर जाएगी यह देखे इस तरह से मैंने इसके अंदर एक गोल सा होल कर लिया एक होल इस सुराक इधर किया और एक सुराक मैं इधर भी करूँगा देखे एक सुराक मैंने यह यहाँ पर कर लिया आप किसी पेचकस का साहरा ले सकते हैं किसी सरीया का साहरा ले सकते हैं होल करने के लिए उसको गैस के उपर गरम कर लिजिए और यह आसानी से होल हो जाएगा इस तरह से मैंने इस पर यह दो सुराख बना दिये बोतल में एक सुराख मैंने यहाँ पर बनाया है और एक सुराख इधर पर बनाया है आप इसके बाद में इस बोतल में डालना है लगबग पचास ग्राम या सौ ग्राम पानी इतना करने के बाद इस बोतल में डालना है सौ ग्राम पानी मैं इसमें 100 ग्राम पानी डाल लाँ बस इतना सा पानी इस बोतल में ध्यान रखें इस बोतल का पानी खतम नहीं होने देना है जब इसको टांगेंगे तो इससे पानी उलेगा भी मगर जब आप देखें इसमें पानी कम हो गया तो इसमें पानी डाल दें पानी डालने के बाद एक ये बजार में इस तरह का भी ट्रेक आता है पर ये ट्रेक बहुत ज़्यादा काम नहीं करता तो इसको आपको नहीं लेना है किसी किमत में आप ये वाला मत लीजे मैं इसका इस्तमाल नहीं करता आपके मर्जी है तो आप इसका लेकर व्योग कर सकते हैं पर मैंने इसका रिजल्ट अच्छा नहीं पाया फिर इसके बाद में यह देखिए मैं आपको दिखाता हूं यह वह सीसी है जो मैंने एमा जौन से मंगाई थी मैं इसका लिंक अपने वीडियो पर दे दूंगा आप पहां से जाकर देखकर मंगा सकते हैं इस सीसी को आप मंगा लीजिए और इसी के दस बूंद देखिए आपके सामने इसी सीसी के दस बूंद मैं इस काटन के टुकलें पर डालूंगा देखिए एक तो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस यह दस बूंद इसके काटन पर पड़ गई अब इसके बाद में मैं अभी पूरी जानकारी दूँगा वीडियो को छोड़ के मत जाईएगा कि आपने देख लिया तो आपका हो गया इसके बाद में क्या करना है इसको सीसी के अंदर काटन को ऐसे डाल देना है और धकन को सीसी से ऐसे धकन को बंद कर देना है अब होगा क्या ये काम आपको हर अपते करना है एक दिन बनाएंगे आप इस काटन में आपको दस बूंद हर अपते डालनी है अगर आप यह काम हर हपते करते रहेंगे तो आपकी विच्छत के उपर किसी भी तरह की जो फल मक्ही है वो नहीं आएगी और इस तरह से आपको यू बना लेना है अगर बोतल में लगे पानी ज्यादा है वेट नहीं बरदास कर पा रही तो आप इसका पानी हटा भी सकते हैं यह जरूरी नहीं है कि आप पानी डालें मैंने आप पानी डाल के दिखाया है आपको आप जरूरी नहीं कि बगएर पानी के भी यह काम करता है और आईए मैं इसको यहाँ पर टांग के आपको दिखाता हूँ जैसे ये मेरी बोतले लगी हुँ है इनमें मैंने किसी तरह का देखिया पाणी नहीं डाल लखा है पर इसमें दिखे कितनी सारी मख्यां पड़ी इधार आहिए यहां पर बोटल टांग रखी है और इस बोटल को केवल मैं यहां पर देखे भी सेंटर में इस तरह से रस्टी में आपको ऐसे फसा देना है यह देखिए बस आपका काम हो गया तो यह जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब तो मुझे कर ही लें घंटी वाला बटन जरूर दबाएं जिससे मैं जब भी कभी आप लोगों के लिए नए नए वीडियो लेकर आपके बीच उपस्तित होता हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपके मुबाइल तक सबसे पहले पहुँ सके जय हिंद जय भारत जय किसाथ